त्योहारी सीजन के शुरुआती दोर में सुचानपूर बादार में चहल पहल पढ़ गई है रोजमाला की बस्तों के साथ साथ फेस्टिवल सीजन की खरीदारी शुरू हो गई है मुखे बादार में सबसे ज़्यादा बिक्री खोले के रंगों की हो रही है हलांकि त्योहार दिवाली का है लेकिन होली परप से ज़्यादा दिवाली परप पर रंग बेचे जा रहे हैं अपने घरों में दीपावली परप के आगमन को लेकर सजने बाली रंगोली के लिए होली के रंगों की बंपर खरीदारी हो रही है और सबसे आकर्शन बाली माता मुख्य बाजार में कोई भी ऐसा बेपारिक प्रतिस्था नहीं है जहां पर इन रंगों की बिक्रीना हो रही हो इसके साथ चाथ घरों की सजाबट के लिए बिकने बाले पोस्टर लक्षमी गनेश के कलेंडर बिकना शुरू हो गए हैं त्योहारी सीजन पर भगवान की पूजा अरादना के लिए बिशेश प्रकार के बरतिन जोत इत्यादी बाजार में उपलब्ध हैं इसके साथ चाथ एक दूसरे को गिफ्ट देने के लिए पैकिंग मिठाईयां भी जोरदा तरीके से बिक्री हो रही हैं बात रसकुला गुलाव जामुन की हो या फिर सोन पापरी की इसके साथ साथ ड्राइफ रूट या फिर चॉकलेट की अलग अलग प्रकार की बराइटी मुखे बाजार में उपलब्ध हैं बताते चलें की दिवाली शनीवार को मनाई जाएगी जिसमें मात्र दो दिन ही शेश हैं हलांकि जिस तरह से बेफारी के गतिवीदियां बढ़नी चाहिए उस तरह से बाजार में भीट जमा नहीं हो रही है कुछ करोना का डर है तो कुछ महगाई की मार लेकिन फिर भी इस फेस्टिवल सीजन पर बाजार में ग्राकी उमन शुरू हो गई है